हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? आई होप कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास सेकंड के सब्जेक्ट इंग्लिश के वर्कशीट नंबर थ्री को सॉल्व करेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। बच्चों आपकी इस वर्कशीट की थीम है FAMILY. यहाँ पर सभी बच्चे अपना नाम लिखेंगे। Good morning lovely students, you must have enjoyed your winter vacation. आपने अपनी छुट्टियों को बहुत अच्छे से इंजॉय किया होगा। And spend a lot of time with your family, और अपने परिवार के साथ भी अधिक समय बिताया होगा। A warm welcome on this icy cold day. आप सभी का ऐसी आईसी इट मीन्स बर्फीली सर्दियों में स्वागत है। Today we will meet Raj. आज हम राज से मिलेंगे एंड हिज FAMILY और उसके परिवार से by reading aloud the dialogues below. नीचे दिए गए डायलॉग्स को पढ़कर। डायलॉग्स किसे कहते हैं? संवाद को। जैसे कि यहाँ पर पढ़ेंगे अब हम। Hello my name is Raj. मेरा नाम राज है। किसका बच्चे? इस बच्चे का नाम राज है। शी इज़ माई मदर. ये कौन है? ये राज की मदर है। शी इज़ माई सिस्टर. ये राज की सिस्टर है। ही इज़ माई ग्रैंडफादर. ये जो है मेरे दादाजी हैं। एंड he is my father. ये मेरे पिताजी हैं। तो ये किसकी FAMILY है? Raj and his family. I hope you liked Raj family. आशा करती हूँ कि आपको राज की FAMILY अच्छी लगी। Now draw the picture of your family. अब बच्चों आप अपनी FAMILY की पिक्चर यहाँ ड्रॉ करेंगे, जैसे कि यहाँ पर राज की FAMILY है। And introduce them in the same way, और आप बिल्कुल इसी तरीके से उनका भी परिचय कराएंगे as Raj has done above, जैसे कि राज ने ऊपर अपनी FAMILY से परिचय कराया है। तो बच्चों जैसे कि मेरी FAMILY है तो आप भी इसी तरीके से अपनी FAMILY की पिक्चर यहाँ बनाएंगे। माय नेम इज़ रोहन. मेरा नाम रोहन है। जैसे कि ये रोहन की FAMILY है। शी इज़ माई मदर. वह मेरी माँ है। कौन है? ये रोहन की माँ है। शी इज़ माई ग्रैंड मदर. वे मेरी दादी माँ हैं। शी इज़ माई सिस्टर. वह मेरी बहन है। ही इज़ माई फादर. ये मेरे पिताजी हैं। एंड he is my grandfather, और वे मेरे दादाजी हैं। अब बच्चों यहाँ पर है टॉक टाइम। डियर चिल्ड्रन, प्यारे बच्चों, look at the picture given on the right hand. नीचे दी गई पिक्चर को ध्यान से देखिए। What do you think the people in the picture are talking to each other? इस पिक्चर में जो लोग हैं आपको क्या लगता है वे एक दूसरे से क्या बातें कर रहे हैं? इमेजिन, कल्पना करो। एंड क्रिएट देयर डायलॉग्स, और उनके डायलॉग्स, उनके संवाद जो हैं उन्हें बनाओ। से देम आउट लाउड, उन्हें जोर से बोलिए। And write them in your notebook, और अपनी नोटबुक में लिखिए। You may take the help of your elder too. आप अपने बड़ों की भी मदद ले सकते हैं।
तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये पिक्चर है, ये जो बच्चे हैं इनके ग्रैंडफादर हैं और ये ग्रैंड मदर हैं और ये इनके फादर हैं और मदर हैं। तो बच्चों यहाँ पर इमेजिन करके आपको लिखनी है, जैसे कि फादर जो हैं, इन बच्चों के जो फादर हैं वो अपने फादर से, इट मीन्स बच्चों के ग्रैंडफादर से, ग्रैंड मदर से क्या कह रहे हैं, जैसे कि I am going to city for earning money, मैं पैसे कमाने के लिए शहर जा रहा हूँ। सो यू टेक केयर, आप अपना ध्यान रखना, and have medicine on time, और अपनी समय पर दवाइयाँ लेना। अब ग्रैंडफादर ने क्या कहा होगा, जैसे कि इट्स ओके माय सन, ठीक है मेरे बेटे। तो अब ग्रैंड मदर ने क्या कहा होगा, जैसे कि टेक केयर माय सन, मेरे बेटे अपना ध्यान रखना, एंड कम सून, और जल्दी आना। तो बच्चों आप इस तरीके से डायलॉग्स क्रिएट करेंगे और यहाँ पर लिखेंगे। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.